विजली कमपनियों द्वारा मनमाने डंग से वसूले जा रहे हैं चार्जिस को लेकर के आज बुराडी की जो जनता है वो सड़कों पर विरोध परदर्शन कर रहे हैं विजली के खिलाफ कर रहे हैं यहां अभी जो सरकार है आम आदमी की सरकार है और आम आदमी वालों ने बिजली हाफ और पानी माफ का नारा करके यह सरकार का गठन किया था लेकिन यहां आप देखेंगे कि बिजली के नाम पर लूट है जैसे पहले जो कनेक्शन 36 रुपया में लगता था वही कनेक्शन अब 10,020 रुपया ले रहे हैं और जो 2 किलो वाट का कनेक्शन 42 रुपय करके इन्होंने 766 रुपया कर दिया है तो इसी तरह के अनेको टैक्स हैं जिसके लिए हम लोगों ने हां के छेत्रिये विधायक से मिला भी लेकिन वो बार बार आस्वासन देते हैं कि गलत है ऐसा नहीं होना चाहिए इसको हम अभी लंब ठीक करेंगे लेकिन उन्होंने अ है आश्यर्ज की बात इभी है कि जो आज से 20 वर्ष पहले एलेक्टिफाई था आज उसको भी लोग ने लेक्टिफाई कर दिये हैं तो ने लेक्टिफाई करके ही पैसा वसूली का एक यह बनाए है और कुछ नहीं है इन लोगों का लेकर के तमाम जो लोग है वो विरोध क करने की कोशिश यहां पर करेंगे मैं आपसे दरना चाहूंगा कितना यह पर असर पढ़ रहा है आपकी सर इससे बहुत असर पढ़ रहा है पर कनेक्शन जो है सोलाजार सोलाजार सम्थिंग जो एक्स्टा ले रहे हैं दो किलो वाट के पहले जहां 42 और लगते थे और वह कुछ समझ सकते हैं गरीब आदवी जो सुबह मज़ूरी पर जाता है शाम को घर आता है किस तरह से अपना घर जो चला रहा है उससे जो सोलाजार रुपए पर सोलाजार सम्थिंग जो एक्स्टा दिया जा रहा है यह गोड़ा निया है यहां कि जंता के साथ लूट है कम से कम यहां पर 30 कलोनियों से इस तरह की लूट की सुट हो रही है पिछले एक साल से हमाने बिदाइक जी के चकर काट रहे हैं उनको लिखित में दे रहे हैं एंड साम तक नहीं पिचाएंगे हम आगे चाहिए हमें अपने मुख्या मंतरी जी के पाज जाना पड़े या प्रदान मंतरी जी के पाज जाना पड़े राश्परी जाना है हम इस लड़ाई को आगे तक लेकर जाएंगे यह बाइज शिलिंदर जी का बहुत बहुत वीडियोस को देखने के लिए चैनल सब्सक्राइब करें और बिल आइकन का बटन दबाएं